नमस्कार, स्वागत है आपका oman news hindi में एक बार फिर से। सऊदी अरब के crown prince his highness Mohammed bin Salman bin Abdul Aziz Oman की आधिकारिक यात्रा पर आज ओमान आ रहे हैं। इनके साथ सऊदी अरब के उप प्रधानमंत्री, रक्षा मामलों के जो मंत्री भी इनके साथ होंगे। देखिए, दोनों देशों के बीच ये जो संबंध है उसको एक अलग लेवल पे देखा जा रहा है। दोनों देशों में जो निवेश करने वाले जो बड़े व्यापारी हैं इसको एक बहुत ही पॉजिटिव कदम मान रहे हैं, क्योंकि जुलाई के महीने में ओमान के सुल्तान ने सऊदी अरब की यात्रा की थी और उसका असर ये हुआ था कि दोनों देशों के निवेशकों को एक बहुत बड़ी राहत मिली थी। एक दूसरे के देश में निवेश करने से संबंधित जो प्रक्रियाएं हैं उसको बहुत ही सरल कर दिया गया था, डिजिटल व्यवस्था पूरी तरह से कर दिया गया था। आपको पता होगा कि ओमान और सऊदी के बीच में चाहे भाईचारा हो या फिर निवेश हो, उसको लगातार एक नया आयाम देने की कोशिश की जा रही है दोनों देशों के जो प्रमुख नेतृत्वों के द्वारा। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट जो कि डेल्टा वायरस से काफी ज्यादा खतरनाक है, ओमिक्रॉन को देखते हुए भारत सरकार ने जो 15 दिसंबर से नॉर्मल इंटरनेशनल फ्लाइट को स्टार्ट करने का फैसला ले चुकी थी, उस फैसले की समीक्षा की गई है और 30 देशों के साथ जो एयर बबल समझौता है इसको एक्सटेंड कर दिया गया। देखिए, अभी आधिकारिक रूप से 15 दिसंबर यात्रा के ऊपर कोई अपडेट नहीं आया है, लेकिन ये अपडेट जरूर आया है कि जो एयर बबल समझौता है इसको हम एक्सटेंड कर रहे हैं। और इसका मतलब साफ-साफ ये है कि अभी भारत अपने ओमिक्रॉन के खतरे को देखते हुए जो नॉर्मल इंटरनेशनल फ्लाइट है उसको ओपन नहीं करेगी, यानी कि ओमान और भारत के बीच चलने वाली केवल 4 ही फ्लाइटें अभी भी आपको मिलेंगी। और कोविड 19 के नए वेरिएंट ओमिक्रॉन को देखते हुए जापानी सरकार ने कुछ नए प्रतिबंधों को लागू करने की घोषणा की है। यदि आप भारत, ग्रीस, रोमानिया या फिर अमेरिका के 4 राज्यों से जापान की यात्रा कर रहे हैं तो आपको 14 दिनों का अनिवार्य कठोर क्वारंटीन बिताया, बिताना होगा जापान में जाने के बाद। उसके बाद 3 दिन सरकार के द्वारा जो निर्देशित सुविधाओं में आपको 3 दिन और रहने होंगे। ओमानी सरकार विजन 2040 को ध्यान में रखते हुए डिजिटल अर्थव्यवस्था को ज्यादातर ओमान में पूरी तरह से लागू करना चाहती है और 2022 से इसकी शुरुआत हो रही है कि कुछ व्यवसायों में पूरी तरीके से ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ही स्वीकार किए जाएंगे, जैसे कि औद्योगिक क्षेत्रों में होने वाले ट्रांजैक्शन, उपहार के जो दुकान है या फिर आप जो गिफ्ट खरीदते हैं, खाद्य की खाद्य खाने पीने की चीजें जो बेचते हैं वे लोग, सोने चांदी से संबंधित रेस्टोरेंट, कैफे, फल सब्जी के विक्रेता, इलेक्ट्रॉनिक चीजों के खरीद बिक्री के लिए आपको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन ही करना होगा 2022 से, क्योंकि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन से आप किसी भी प्रकार की जो टैक्स है उसको छुपा नहीं सकते हैं। और इससे ओमानी सरकार को बहुत बड़ा फायदा होगा कि कोई भी व्यापारी कोई भी किसी भी तरीके से टैक्स की चोरी नहीं कर सके। ओमान के स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक अपडेट जारी करते हुए बताया है कि ओमान में इस समय जो एचआईवी से पीड़ित जो मरीजों की संख्या लगभग 1826 बनी हुई है, यानी कि इतने इन्फेक्टेड लोग अभी ओमान में रह रहे हैं, जिनमें पुरुषों की संख्या लगभग 1400 है, यानी कि 79 परसेंट जो पुरुष हैं इसमें शामिल है। देखिए, स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया है कि एचआईवी से बचने का एक तरीका है कि आप अपनी जो टेस्टिंग है, अपने सुरक्षा के जो उपाय हैं उसको एकदम अपनाइए। साथ में जो मरने की जो मृत्यु दर है वो 2020 के दौरान 24 मौतें दर्ज की गई थी एचआईवी से पीड़ित लोगों की। पेट्रोलियम डेवलपमेंट ऑफ ओमान अपने दूसरे सबसे बड़े प्रोजेक्ट का उद्घाटन कर रहा है। जी हां, वाईकेपी इसको नाम दिया गया है, जो कि ओमान की दूसरी सबसे बड़ी परियोजना है। देखिए, दूसरे देशों से जिस तरह से गैस को गैस के डिमांड को पूरा करने के लिए ओमान बाहर के देशों से गैस खरीदता है, उसके आयात को कम करने के लिए ये जो प्रोजेक्ट है वो बहुत बड़ा वरदान साबित होगा, क्योंकि इस प्रोजेक्ट से जो ओमान की जो अपने देश की ज़रूरतें हैं, अपने देश की खपत है, वो पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगी इस परियोजना से। और इस परियोजना में लगभग एक किलोमीटर की पाइपलाइन और जो तेल के कुएं हैं, लगभग 33 तेल और गैस के कुओं की ड्रिलिंग की जानी है और साथ में 45 मेगावाट बिजली उत्पादन के लिए जो संयंत्र है वो स्थापित किया जाएगा। फिलीपींस सरकार ने एक अपडेट जारी करते हुए बताया था कि 3 दिसंबर से जो भारत है, पाकिस्तान है, ओमान है और संयुक्त अरब अमीरात को हम ग्रीन लिस्टों में डाल रहे हैं, यानी कि यहाँ के लोग अब फिलीपीन में यात्रा कर सकते हैं। लेकिन कोविड 19 के नए वेरिएंट को ध्यान में रखते हुए अब जो भी व्यक्ति फिलीपीन की यात्रा करता है उसको 14 दिनों का अनिवार्य क्वारंटीन रहना होगा, वो होम क्वारंटीन हो या फिर इंस्टीट्यूशन क्वारंटीन हो सकता है। और पांचवें दिन आपको आरटीपीसीआर टेस्ट करवाया जाएगा। कोविड 19 के इस नए वेरिएंट को अपने देश में फैलने से रोकने के लिए हर देश अपने अपने तरीके से जो बैन है, जो अतिरिक्त सुरक्षा है, अतिरिक्त प्रोटोकॉल लगा रहा है। भारत पूरी तरह से इस समय एक्टिव है। इस समय भारत में दो को ओमिक्रॉन के मरीज मिले हैं जो कि कर्नाटका में हैं और ये साउथ अफ्रीका से आए हुए थे।